नमस्कार, आप देख रहे हैं लाइव सिटी, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। हरियाणा के गुड़गांव से बिहार के दरभंगा तक एक बेटी अपने पिता को साइकिल से ले जाती है। उस वक्त उस दरमियान कोई भी विधायक, सांसद, मंत्री किसी को पता नहीं चलता, कोई भी मदद को आगे नहीं आता है और उसकी खबर तक किसी को मालूम नहीं रहती है। लेकिन जब उसकी खबर मीडिया में आती है तो सभी विधायक, सांसद, बीजेपी के हों, चाहे रामविलास पासवान हों, चाहे बड़े बड़े नेता हों, विदेशों तक इसकी खबर सबको मालूम चल गई। लोग अब उसकी जाति भी बताने लग गए हैं कि बिहार की वो बेटी किस जाति की। हमारे साथ है पप्पू यादव, इनसे जानेंगे कि पाँच छः दिन पहले जब ये मदद किए थे उस बेटी को, उस वक्त तक किसी को मालूम नहीं था, लेकिन कल से आज के बीच में अब उनकी शादी तक करने की बात आ गई है। सर, जिस तरह से आपने आज से करीब आठ दस दिन पहले उस बेटी की मदद की, उस वक्त तक किसी को मालूम नहीं था कि वो बेटी कहाँ की है, किस जाति की है, क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है। लेकिन आज उसको लेकर के बिहार के बड़े बड़े नेता, मुख्यमंत्री, विपक्ष के नेता सब ने उनके मदद को आगे आए हैं।
मैं जो पॉलिटिशियन के बारे में मेरी जो सोच है, उसके दोहरे नीति, उसकी नीयत, उसकी नीत, उसका चरित्र,
जी। जी।
वो मैं हमेशा कहता रहता हूँ। और हिंदी भाषी पॉलिटिशियन के बारे में तो मेरी साफ है, उसमें भी बिहार।
जी।
आपको आश्चर्य होगा, मानवता और इंसानियत के प्रतीक बिहार दुनिया में रहे हैं, लेकिन मानवता और इंसानियत को समाप्त करने में बिहार के पॉलिटिशियन की सबसे बड़ी भूमिका रही है।
जी।
इतना नमक हरामीपन, इतना दुष्टई, बेशर्म पॉलिटिशियन आपको दुनिया में नहीं मिलेगा। मेरा सवाल सीधा है,
जी।
ट्रिपल इंजन की सरकार है, दो यहां, एक बिहार, एक केंद्र।
जी। जी।
एक्सीडेंट हुए, स्थिति बुरी थी, बेटी आई, लॉकडाउन में इतना अत्यधिक तंग किया उनको भाड़ा के लिए कि बाहर रहना पड़ा, खाने के पैसे नहीं थे, दो दिन भूखे थे। सरकार बीजेपी गवर्नमेंट की थी, तुम्हें तब बेटी याद नहीं आई।
जी।
जब बिहार के एक व्यक्ति ने अपना मोबाइल बेच करके बच्चों को खिलाया, जब नहीं बचा तो आत्महत्या कर लिया, उसको किसी की चिंता नहीं हुई। जब ये बच्ची अपने पिता को लेके भूखे चलने की हिम्मत कर ली, 1400 किलोमीटर, तेरह साल की बच्ची ज्योति, तब तक ना वो ज्योति झा थी, ज्योति पासवान थी, ज्योति यादव थी, ज्योति सिंह थी, ज्योति थी जो सिर्फ इस देश की बेटी थी, इस देश की बेटी है।
जी।
और भूखे प्यासे कहीं किसी से मिल गया तो खाते हुए दरभंगा पहुंचती है, घर में खाना तक नहीं। मुझे जानकारी रास्ते में मिलता है और मैं अपने अध्यक्ष डॉक्टर मुन्ना खान को कहता हूं कि आप वहां पच्चीस हजार रुपया पहुंचा दो। मैं जैसे दुनिया को पहुंच, अब जमुई में पासवान के पिता मर गए तो गाड़ी करके भेजा, भागलपुर में डेथ कर गए तो गाड़ी करके भेजा।
जी। जी।
आपको आश्चर्य होगा, 28 लाख बिहारी मजदूर, उनके परिवार की संवेदना इन लोगों को क्यों नहीं जगी? बेगूसराय के रामकुमार पंडित जी की तस्वीर का प्रोफाइल पिक्चर लगाने वाला, उनके लिए संवेदना क्यों नहीं जगी? बेगूसराय के रामजी महतो पैदल चले भूख से मर गए, उनके लिए संवेदना क्यों नहीं जगी? सासाराम की सुनीता जी की पति मर गए, वह दिल्ली में फंसी रो रही थी, उनके लिए संवेदना क्यों नहीं जगी? प्रियंका गांधी को कहना पड़ा और इन लोगों के लिए पप्पू यादव को पैसे भेजने पड़े, सबके लिए। का है मुजफ्फरपुर बेरिया की रिवीना कुमारी अहमदाबाद में फंसे थी, इनके लिए संवेदना क्यों नहीं जगी?
जी।
खगड़िया तेलिहार के दो लोग राजस्थान दौसा में मर गए, दर्जनों फंसे थे, उनकी मदद क्यों नहीं हुई?
जी।
ये हम जब देखते हैं, देखिए सैकड़ों हजारों मामले लोग अकेले दम पर कुछ मित्रों ने मदद की।
जी।
श्रमिक ट्रेन में कल लेडीज मर गई, 28 लाख लोग सड़कों पर हैं।
जी।
मैं जानना चाहूंगा इन नेताओं से और इन भाइयों से, बड़े भाई हैं रामविलास पासवान जी, बीजेपी के गठबंधन में हैं, क्या आपने एक शब्द भी कहा हरियाणा गवर्नमेंट के लिए?
जी।
जब लाठी चल रही थी, जब गुजरात में लाठी चल रहा था, निकाले जा रहे थे घर से, ठेकेदार निकाल रहा था, मार रहा था, तब आपने कुछ कहा? तब आपकी हिम्मत हुई सड़कों पर आने की?
जी।
बीजेपी के लोग तो सड़क पर आ गए महाराष्ट्र में, लेकिन बिहार के लोगों को लात मारा जा रहा था, तब कोई सड़क पर आए।
जी।
मेरा रामविलास पासवान जी ने 3 ट्वीट किया किरण रिजिजू को, रामविलास पासवान साहब आप बड़े भाई हैं, मैं आपसे एक आग्रह करता कि चलिए पासवान की भावना जगी आपकी, मुझे आपत्ति नहीं है, आप Jyoti को भी जात बना दिए, कम से कम 25 लाख रुपया उनके अकाउंट में डाल देते, उनके पिता को एफसीआई में पैसे की तो कमी नहीं है।
जी। जी। जी।
10 दिनों के बाद चिराग पासवान जी इक्यावन हजार रुपया कहते हैं मैं भी दे रहा हूं, उसको ट्वीट कर रहे हैं, रविशंकर जी ट्वीट कर रहे हैं। और मंत्री के बारे में तो आप जानते ही हैं, जिसने बिहार के बारे में एक बार चर्चा नहीं किया किसी रेल मंत्री और किसी के पास, उनके बारे में कोई बोलने की बात ही नहीं है कि वो बिहार का बच्चा है ही नहीं।
जी। लेकिन जी।
मेरा सीधा सवाल है कि इतनी दोगलई क्यों? बीजेपी ने
जी।
चौदह साल की जो नाबालिग है, बालिग नहीं हुआ, मैं जानना चाहूंगा क्या ये राइट किसने दिया उनको कि जिसने बेघर किया, जिसने भूख से मार दिया, ये राइट किसने दिया?
जी। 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 जी।
किसने ये राइट दिया? ये जनता को देखना चाहिए कि ये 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 सदस्यता बेशर्मी की हद पार कर देना, ये ट्वीट करना, ये किरण रिजिजू ट्वीट कर रहे हैं।
बीज जी।
जब पप्पू यादव जी के बाद जब मीडिया ट्रायल हुआ, जब ट्रंप की बेटी कहती है मुझे तो समझ साहस संकल्प का परिचय देकर दुनिया के युवाओं के लिए उधार बन गई, ये राकेश सिन्हा एमपी कहते हैं, करोड़पति अरबपति, इन लोगों के बारे में मेरी, और ट्रंप की बेटी कहती है 1200 किलोमीटर साइकिल, मतलब इवांका ट्रंप कहती है इंड्योरेंस, इंड्योरेंस शब्द का मतलब क्या?
जी। जी। जी।
सहन शक्ति। गरीबी हमारी सहन शक्ति है, मतलब उसका भी मजाक।
जी।
इतना ही नहीं, किसी ने बाकी नहीं रखा। अब विपक्ष की नेता राबड़ी देवी जी से आग्रह करेंगे, बच्चे तो आपने ना समझ और घर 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 खेलने वाला जन्म दिया, आप तो अच्छी पॉलिटिशियन हैं, लालू यादव जी से सीखे हैं, अब तेरह साल में बेटी की शादी कराने लगे, शादी कर लो, शादी कर लो।
जी।
ये कन्या बोरहरिया का खेल है क्या? हाँ, जो आप जो घर में होता है सबके वो है क्या?
लेकिन
शादी कर लो। और पंडित को
जी।
अपने डीपी लगा करके जो एक रुपया नहीं दे सका, वो कह रहा है मैं भी पचास हजार रुपया दूंगा, मेरी पार्टी की उसके फादर को नौकरी देगी। ये राजनीति की इतनी दोगलीपन, ये दिख गया बिहार में कि नेताओं का दोगलापन, दोगला चरित्र, ये दुष्टई कितनी खतरनाक होती।
लेकिन सर जो लोग ये बता रहे हैं कि ये बिहार के लिए गर्व की बात है कि हमारे यहाँ की बेटी ये काम की, तो व्यवस्था के ऊपर प्रश्न है, ये तो शर्म की बात है सर।
मैं वही बात तो मैं कह रहा हूं, इससे बड़ा शर्म क्या हो सकता है जो गर्व की बात करता है, पैदल चल रहा है, साइकिल पर चल करके बेटी हमारी भूखी जाती है, वो गर्व कर रही है।
जी। जी।
उस हम बेटी के विचारों पर, उसकी सोच पर गर्व करेंगे।
जी।
हम गरीबी को किसने पैदा किया? जिन लोगों ने पैदल चलने पर तीस सालों में मजबूर किया Jyoti को,
जी।
घर में बैठ करके बासठ दिनों से जो घर में ऐश मौज की जिंदगी जी रहे हैं, मसाज करा रहे हैं, उनको इस सैतालीस डिग्री धूप का क्या पता। और 28 लाख बिहारियों के भूखेपन और पैदल चलने और मौत का क्या पता। रामविलास जी, जमुई के शेखपुरा में शंभू पासवान का पिता मर जाता है, उसको पहुंचाने वाला कोई नहीं होता।
जी।
ये ट्वीट ट्वीट कब तक खेल के बिहार का नाश कीजिएगा।
जी बिल्कुल।
और इस बार दोगलई और तेगलईपन के नेताओं का कैरेक्टर दिख गया ज्योति के सवाल पर।
जी।
जब मीडिया ट्रायल हुआ, हवांग ट्रंप ने ट्वीट की, साइकिलिंग रेस ने बुलाया, तब इस देश इस देश के अब कुछ दिनों में पीएम भी ट्वीट करेंगे, आप ये भी देखिएगा।
जी। जी। तब नीतीश कुमार का नींद टूटा। जी। अच्छा, चलिए शुक्रिया सर, थैंक यू.
धन्यवाद, नमस्कार।